find the zeros of the quadratic polynomial x square plus 7x plus 10 and verify the relation between the zeros and the coefficients सबसे पहले quadratic polynomial क्या है मेरे पास x square plus 7x plus 10 ठीक है यह है x square plus 7x plus 10 ठीक है इसको मैं लिखूँ को कैसे देखो मेरा main motive क्या होता है इसको a और b में तोड़ू यह जो 7 है इसको a और b में तोड़ू ताकि a plus b कितना हो जाए a plus b आए 7 और यह a into b क्या है यह 10 आए तो मैं 7 के दो पार्ट करूँगा जिन्हें sum करूँ तो 7 आए और जिन्हें multiply करूँ तो 10 आए तो मैं क्या दूँ a को मान लो 5 और b को मान लो 2 clear है नहीं यह a को मान लीजे 5 और b को मान लीजे 2 तो मैंने क्या लिखा इसको x square plus 5x plus 2x plus 10 is equal to 0 ठीक है आब इस equation क्या लिख दिया मैंने this employees x plus 5 फिर plus इन दोने equation में से 2 common दिया तो फिर क्या है x plus 5 is equal to 0 से अब x plus 5 दोने में से common आ जाएगा x plus 5 और x plus 2 is equal to 0 तो यहां से x क्या आ गया x आ गया minus आ गया या तो x plus 5 0 होगा या फिर क्या होगा x plus 2 0 होगा ठीक है दो case मन जाएगे तो यहां से क्या आ गया x is equal to minus 5 यहां से आ गया x is equal to minus 2 ठीक है यह हमारे दो 0 जा गया x is equal to minus 5 और x is equal to minus 2 अब मैं क्या करता हूँ देखें मैं आप क्या करूँगा यह तो आई क्या मेरा यह दो पार्ट होगा ठीक है ना x is equal to minus 5 और x is equal to minus अब जो next है वो यह है यह x पर इसकी दो value आगे मान लो यह होगा alpha 5 और यह होगा बीटा यह क्या होगा minus 2 तो अब देखते हैं alpha plus beta कितना आएगा alpha plus beta will be minus 5 plus minus 2 यह कितना आगया minus 7 और alpha into beta कितना आएगा minus 5 into minus 2 यह कितना आगया positive 10 I hope यहाँ तो clear होगा ठीक है alpha, beta minus 5, minus 2 product आगया दूसरा तरीका है हमारी equation क्या है x square plus 7 x plus 10 is equal to 0 यहाँ पर a कितना है 1 b कितना है 7 यह होता है यह a है 1 यह b है और c कितना है 10 तो sum of roots क्या होता है sum of zeros या sum of roots sum of 0 क्या होता है यह होता है minus b by a यानि alpha plus beta is equal to minus b minus b यानि minus 7 by 1 यह कितना आगया minus 7 यह दोनो verify match कर रहे हैं यह दोनो same है यह दोनो देखिए यह दोनो values मेरी same है कोई दिक्टर नहीं यह सहीम है ठीक है एक चिस verify होगी अगला alpha into beta यह क्या होता है यह होता है यह होता है अगला beta is what product of product of 0 यह क्या होता है c by alpha into beta c कितना है हमारा c है 10 तो हमारी दोनों चीज़ माच हो रही है तो हमने zeros निकाल भी लिए zeros थो हमने पहले निकाल लिए थे alpha है था minus 5 beta है था minus 2 और हमने relation verify भी कर लिया कितना हुआ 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 है